2014 के बाद से विपक्ष लगातार PM Modi से हार रहा है। विपक्ष को समझ ही नहीं आ रहा है कि वो PM Modi से मुकाबला कैसे करे। PM Modi ने अपनी नीतियों की वजह से विपक्ष को कहीं का नहीं छोड़ा है। PM Modi ने दिखा दिया है कि बिना भ्रष्टाचार के सरकार कैसे चलाई जाती है। नहीं तो UPA के 10 साल के कार्यकाल में मनमोहन सरकार के दौरान भ्रष्टाचार के इतने मामले सामने आए कि लोगों के लिए गिनना मुश्किल हो गया। लेकिन PM Modi के 10 साल के कार्यकाल में भ्रष्टाचार का एक भी मामला सामने नहीं आया है। ऐसे में जनता भी समझ चुकी है कि BJP ही भ्रष्टाचार मुक्त सरकार दे सकती है। यही वजह है कि देश एक बार फिर PM Modi को चुनने के लिए तैयार है। ऐसे में लोकसभा चुनाव से पहले जो भी सर्वे और Opinion Poll आ रहे हैं, उसमें Modi सरकार की वापसी तय मानी जा रही है। Rahul Gandhi यात्रा निकालकर खूब जोर लगा रहे हैं कि कैसे भी करके लोग उनकी पार्टी के साथ जुड़े, लेकिन Rahul Gandhi की दाल नहीं गल रही है। पार्टी के साथ नए लोगों का जुड़ना तो दूर की बात है, जो लोग पार्टी में हैं वो भी इस्तीफा देकर भाग रहे हैं। और एक बार फिर विपक्ष के लिए बुरी खबर आई है। क्या है खबर, बताते हैं आपको इस रिपोर्ट में। दरअसल लोकसभा चुनाव के लिए सभी दलों ने तैयारी कर ली है। कुछ ने तो प्रत्याशियों के नामों का ऐलान भी शुरू कर दिया है। इस बीच Opinion Poll भी जारी होने लगे हैं। वहीं ZEE News ने भी अपना Opinion Poll जारी कर दिया है, जिसमें एक बार फिर एनडीए की सरकार बनती दिखाई दे रही है। इस Opinion Poll में निकलकर आया है कि इस पूरे चुनाव में BJP का वोट शेयर पांच फीसदी बढ़ेगा। Opinion Poll के मुताबिक एनडीए को 2024 के लोकसभा चुनाव में 543 में से 377 सीटें आ सकती हैं। वहीं इंडी गठबंधन को चौरानवे और अन्य दलों को बहत्तर सीटें मिलती दिखाई दे रही है। इसके अलावा 2019 की तुलना में एनडीए का वोट शेयर पाँच प्रतिशत से अधिक बढ़कर तैंतालीस दशमलव छह प्रतिशत तक पहुंचने की संभावना है, जबकि 2019 में एनडीए को अड़तीस दशमलव चार परसेंट वोट मिले थे। इस दौरान इंडी गठबंधन को 2024 में सत्ताईस दशमलव सात प्रतिशत वोट मिल सकते हैं। वहीं 2019 में UPA को छब्बीस दशमलव छह फीसदी वोट मिले थे। सर्वे इस बात की भी जानकारी देता है कि एनडीए गठबंधन उत्तर पूर्वी और पश्चिमी भारत में धाक जमाने में कामयाब रहेगा, लेकिन हो सकता है कि दक्षिण में इंडी गठबंधन की तरफ झुकाव देखा जाए। वहीं बंगाल की बात करें तो इस सर्वे में बयालीस लोकसभा सीटों में से TMC को 27 पर जीतते दिखाया गया है और BJP को 17 सीटें मिलती दिख रही है। वहीं इंडी गठबंधन के पास शायद एक सीट आए। इसके अलावा दिल्ली में आम आदमी पार्टी और Congress के बीच हुए गठबंधन के बाद भी दिल्ली में BJP सभी सात सीटें जीत सकती है। वहीं उत्तर प्रदेश में एनडीए को अठहत्तर सीटें मिल सकती है। वहीं इंडी गठबंधन को दो सीटें मिलने के अनुमान है। वहीं राजस्थान में भी सभी 25 सीटें BJP के खाते में जाती दिखाई दे रही है। इसके अलावा बिहार में सैंतीस सीटें BJP गठबंधन को मिल सकती है। वहीं गुजरात, उत्तराखंड, गोवा, लद्दाख, चंडीगढ़, अंडमान जैसे जगहों पर भी BJP की जीत पक्की दिखाई दे रही है। कुल मिलाकर देखें तो BJP 2019 से भी बड़ी जीत दर्ज करने जा रही है। Bureau report, OMH news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।